यह बहुत बच्चे ना रोज सुबशा मिसी को खाते हैं और बहुत सुआज से खाते हैं और तु इसे कुड़ा कह रहा है क्या बात कर रहे हो आंटी जी आप ये कुड़ा अपने बच्चों को रोज खिलाते हो हाँ ये कुड़ा नहीं खाना है पागल है क्या मेरे बच्चे तो रोज सुबशाम खाते हैं तो आंटी जी लगता है आपके बच्चे इस दुनिया में जल्दी नहीं रहेंगे तटि रोटी है लेकिन के भन गमझत तुमत अ क्या हिना वोलत जाará है जल ओड़ा से तू एक बात बता, तू इससे कूड़ा क्यों बोल रहा है? क्या है ना अंटी जी, मेरे भाई की प्राइवेट नौकरी लगी थी, शहर से भार, तो घर का खाना तो मिलना नहीं था उसे, तो वो रोज, दिन में आपके ये, मोमोज, चाउमिन, ये सब खाता था वो, जिसकी वज़ा से, उसको कैंसर हो गया, और, वो अब इस दुनिया में ही नहीं रहा, इसलिए, मेरे और मेरे घरवालों के लिए न, ये सारा खाना, पूड़े से कम नहीं है, अब बच्चों को तो खाली खाने में स्वाद ही दिखता है, उन्हें तो नहीं समझ में आता न, कि ये खाना उनके लिए कितना नुकसान डायक हो सकता है, लेकिन आप तो माँ हो, आप तो उन्हें समझा सकती हो, बता सकती हो, उन्हें इस जहर से बचा सकती हो भगवान ना करे आंटी जी, जो हमारे परिवार के साथ हुआ, वो किसी के परिवार के साथ हो इसलिए आंटी जी जितना जिल्दी हो सके इस जहर से अपने बच्चों को बचाईंगे वरना ये जहर सिर्फ उस बच्चे को इनहीं पूरे परिवार को उपरबाद करके रखते का जैसे हमारा परिवार हुजा मेरे भाई के बिना यह भगवाल, मैं अपने बच्चों को यह सब खिला थे बिमार कर वी थी, आज के बार मैं भी अपने बच्चों को नहीं खिलाओंगी, और तू सच कह रहा है, आज से मैं अपने बच्चों को अपने हाथ का खाना खिलाओंगी, उनको छूने तक नहीं दूगी, और इसकी सही अपने बच्चों को ना आज सी यह जहर नहीं खिलाओंगे शुक्रिया और हां अंटी जी सिर्फ अपने बच्चों को ही नहीं दूसरों के बच्चों को भी समझाना अपने रिश्चेदारों दोस्तों अपने समाज में सबको यह बताना ताकि हर कोई इस जहर से बच सके और आपको सिर्फ बिमारिया मिलेंगी जो बिमारिया आज आप लोगों के अंदर पनप रही है ना वो कल बहुत बुरी तरह से बाहर निकलेंगी जिसकी वजह से ना सिर्फ आपको बल्कि आपके परिवार को भी बहुत बुगतना पड़ेगा इसलिए स्वस्त रहें और घर का ही खाना खाएं और इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक शेयर करके पहुँचाएं ताकि ये संदेश हर घर में जा सकी कर्या अपको जाना जा सकाएं और इस वीडियो को जा सकी